हालो एव्रिवान वेलकम टू पढ़ ले कॉमर्स और कैसे है आप मैं आशा कर रही हूँ आप अपने घर में बिल्कुल सेफ हैं तो आज हम करेंगे क्या आज हम करेंगे है accounting equations को देखे accounting equation को करते हुए हमाएं टीन lecture हो चुके हैं और हमारी equation form जैसे करना होता है हमें आता है लेकिन अब हम करेंगे टी फॉर्म पर क्या करेंगे टी फॉर्म पर मतलब अब यह जानेंगे की कैसे अकाउंट्स बनाते हैं राइड तो सब पर बहुत ही सिंपल है C L E A R अब देखिए C refer to here capital क्या refer करेंगे हम capital को L refers to the liability, E refer to the expenses, A refer to the assets और R refers to the revenue अब इसके basic terms हमने कर लिये है, right? तो capital, liability, expenses, assets और revenue अच्छा बीच में कौन सवर्ड आ रहा है पीच में कौन सवर्ड आ रहा है देखिए अभी मैं आपको यहां पर क्या करा रही है तुक के से करा रही हूं जिके लेकिन जब हम devil a double entry system करेंगे तो हम rules को जाल लेंगे और जो मैं अभी बता रही हूं आपको और ज्यादा clear हो जाएगा next lecture में जिके अब यहां पर देखिए ई और यह हमारे बीच में आ रहे हैं जिके ई और यहां पर जब भी आपको दे रखा हो expenses मतलब खर्चे जब भी आपको यहां पर दे रखा हो assets जिके तो रेफर करिएगा यहां पर हम टीफर मतलब account को बनाते हैं ना टी फॉर्म में ठेके तो यहां पर हमारा क्या होता है debit side यहां पर होता है credit side चले अब यहां पर हम इसको right and side कर देते हैं ठीक है और इसे हम left and side कर देते हैं जैसे मैस में होता है राइट समझने के लिए जस्ट समझने के लिए अभी आपने accounts में बिल्कुल entry नहीं करी है तो यहां पर हम क्या करेंगे जब भी कोई expenses होते हैं तो expenses को जब increase होगा तो हम debit side पर डालेंगे और अगर यहां पर इंक्रीज होगा और अगर यहां पर assets है assets है तो assets को हम क्या करेंगे बताइए देखे expenses जब increase होगा तो हम debit side पर करेंगे राइट लेकिन जब assets होगा और assets increase होगा तो हम क्या करेंगे assets increase को होगा तो हम क्या करेंगे बताइए इस साइड लिखेंगे तो अगर यहां पर expenses जो है वो हमारा decrease हो रहा है चिके expenses जो है मरण decrease हो रहा है तो हम क्या करते हैं हम इस साइड लिखते हैं सोट इससे हो रहा है तो अगर हमारी expenses decrease हो रहा है, assets decrease हो रहा है, तो उसे हम credit side पे लिखते हैं, तो this is for C और E, अच्छा बाकी यहाँ पर क्या बोलेंगे, C, L और R के लिए, यहाँ पर क्या होगा, C, L, R के लिए, C, L, R के लिए, यहाँ पर आप टी format में करोगे, तो यहाँ पर जब right hand side, मतलब की debit side में, अगर यह सारी चीज़े decrease हो रही हूँ, decrease हो रही हो, तो आप right hand side पे लिखोगे, और अगर increase हो रही हो, तो आप left hand side मतलब credit side पे लिखोगे, ठीक है, क्या करोगे, credit side पर लिखोगे, तो यहाँ पर यह चीज़ बोली गई है, देखिया, अभी मैं आपको यह कहूँ, कि मैं golden rules को बता द हूँगे, लेकिन एक चीज़ हमेशे याद रखे, C-L-E-A-R, clear, clear हो गया, जब भी expenses और assets increase होते हैं, तो वो debit side पे लिखे जाते हैं, और जब expenses और asset decrease होते हैं, वो credit side पे लिखे जाते हैं, अगर capital increase हो रही है, तो वो credit side पे लिखे जाएगी, liability increase हो रही है, credit side पर होगी, अग in a case of, अगर capital जो है, वो decrease हो रही है, तो debit side पे लिखा जाएगा, liability decrease हो रही है, debit side पर लिखा जाएगा, revenue, अगर decrease हो रहा है, तो वो debit side पे लिखा जाएगा, जाएगा, तो यहां पर हमार को क्या करना है, ऐसे करना है, मैं, अभी इतना हमें थोड़ी थी confusion और आरे है, अब यहां पर आप लिखे कि first of all question जैसे मैंने आपको कहा यह एक्जाम्पल है यह बुक में नहीं है तो मैं आपको कह रही हूँ है बड़ी लिख लो चिक है आप लिखे प्रिपेर फर नीचर अकाउंट क्या बोलोगे प्रिपेर फर नीचर अकाउंट राइट प्रिपेर फर नीचर अकाउंट ठीक है अब यहां पर ट्रांडेक्शन जैसे मैंने बोल रखा ए अगर आपने क्या करा परचेस किया पर नीचर परचेस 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 फर नीचर ठीक है फर एकजांपल रूपीस 9000 ने 9000 का फरनीचर बाइट किया ठीक है भी आपने क्या करा आपने फिर परचेस किया एक फ़नीचर फिर परचेस किया अगें purchase furniture मैं golden rule ना आपको side by side बता देती हूँ लेकिन उसको पूरा depth में हम करेंगे अगले lecture में that is double entry में इसलिए मैंने थोड़ा सा इहां पर आपको clear का format बताया है लेकिन ये क्यों है इसके पीछे logic क्या है हमने रट्टा तो मारना नहीं है मैंने आपको बार-बार कहा कि accountancy में रट्टा मारने को कोई चीज नहीं है अगर कोई रट्टा मार रहा है तो पूरा बेस खराब हो जाएगा तो अभी आप मैं कह रही हूं कि रट्टा नहीं मारना और इसके पीछे का क्या लॉजिक है वह मैं आपको अभी बता तो हूंगी चाहिए डोंट तिंग कि मैं तुक्के से कोई क्वेशन कराने वाली हो आपको तो सी पाइट अगर हम कहें अगेन परचेस फरनीचर फॉन थाउजन अब हमने सोल्ड किया फरनीचर को सोल्ड फरनीचर ठीक है सोल्ड फरनीचर हमने थी थाउजन का फरनीचर को बेच दिया ठीक है और उसके बाद हमने मशीनरी भी बेची कि अब एक चीज़ यहां पर देखे कि फरनीचर आखिर है क्या फरनीचर आखिर है क्या अगर हमारा कोई काम आ रहा है तो हम यह बोलेंगे फरनीचर आखिर है क्या क्या है फरनीचर आप बोलोगे मैं यह तो असेठ है ठीक है आप बोलोगे यह तो असेठ है असेठ है को के फरनीचर क्या है कोई परसन को रेफर कर रहे हैं नहीं परसन को रेफर कर रहे हैं नहीं मतलब मैं मैं हूं नहीं आपके प्रने भाईया नहीं आपके अथर भाईया है नहीं ठीक है आपकी हीर मैं मैं नहीं तो फरनीचर क्या है आखिर है क्या फरनीचर फरनीचर एक रियल अकाउंट होता है ठीक है तो फरनीचर क्या होता है एक रियल अकाउंट होता है तो इसका क्या होता है इसका golden rule होता है डेबेट वॉट कमसें एक रेडिट वट गोगोज आउट तो यह हमारा रियल अकाउंट होता है तो वहीं तो का debit what comes in बतलब कि जो आ रहा है असे जब increase हो रहा है तो debit side पर लिखना है और जब decrease हो रहा है तो credit side पर लिखना है तो logic समझ में आया इस चीज़ का जो मैं assets को कह रही हूं कि असे जब increase होता है तो वह debit side पर जाएगा asset जब decrease होता है तो वह credit side पर जाएगा इसके पीछे का rule भी यही है कि यह एक real account है और golden rule क्या कहता है कि जो आता है उसे debit कर दो जो जाता है उसे credit कर दो यही तो है ना जो आता है उसे debit कर दो, जो जाता है, उसे credit कर दो, तो वही इसके पीछे का logic है, ठीक है, तो अब हम furniture account को बनाएंगे, ठीक है, furniture account को बनाना कैसे है, that is important, ठीक है, तो सबसे पहले देखिए, हम अभी पूरा format तो नहीं करेंगे, लेकिन हाँ, T-shape बनाते हैं, तभी हम इसे T-shape बोलते है ठीक है, तो उसके बाद हम क्या करते हैं, एक amount की value बनाते हैं, ठीक है, एक amount की value बनाते हैं, फिर यहाँ पर एक और amount की value बनाते हैं, तीशे बन गया हमारा, उसके बाद हम क्या करते हैं, ऐसे यहाँ पर उपर करकर, फिर इसे हम account को close कर देते हैं, बतलब ऐसे बंद करते हैं फिर उपर हम लिखते हैं furniture account furniture account समझ में आया यह चीज था फिर हम क्या करते हैं यहां पर हम करते हैं particulars और यहां पर हम अमाउंट लिखते हैं यह रुपी का sign बना दो no problem in that case तो particulars और रुपी का यहां पर sign बना दो यहां पर हमारा क्या हो गया debit side यहां पर हो गया हमारा credit side क्या हो गया यहां हो गया हमारा debit side यहां पर हो गया हमारा credit side अब हमारा क्या है purchase furniture 9000 अब हमने क्या करा है purchase furniture अब furniture को हमने purchase किया तो मतलब furniture का account increase हो गया ठीक है increase हो गया बतलब debit side अब फरनीचर दिया होगा तो हमने क्या किया होगा हमने कैश कैश बे दिया होगा तो हम यहां पर अगर फरनीचर कर रहे हैं तो बाहर क्या जा रहा है मतलब की कैश जा रहा है कैश कम हो रहा है तो हम क्या बोलते फरनीचर अकाउंट debit ठेक है अब यहांपर क्या कहते ही to लिखते है है बाहर क 되는 cash जा रहा है to cash cash क्यों क्योंकि cash decrease हो रहा है यह credit side पर जाएगा ठेक है तो यहांपर हम क्या लिखेंगे हम सबसे यहां पर लिखेंगे two cash two cash अब cash कितने का है 9000 का तो यहां पर हम 9000 का furniture लिया, furniture account debit debit side पर लिखा और बाहर क्या गया? cash गया, again हमने furniture को purchase किया 1000 का, तो same होगा कि furniture increase हो गया, लेकिन cash decrease हो गया, तो यहाँ पर 1000 हम यहाँ पर लिखेंगे, उसके बाद उन्हों ने कहा कि उन्हों ने furniture को बेचा 3000 का, furniture को बेच दिया, 3000 का furniture बेच दिया, ओके, जब furniture को बेचा, तो cash हमारा क्या हो गया, increase, furniture हमारा क्या हो गया, decrease हो गया, ठीक है, तो यहाँ पर हमने क्या बोला, कि यहाँ पर म लिखेंके golden rule को जो डेख लो credit what goes out क्या जा रहा है बाहर furniture बाहर जा रहा है तो हम cash को debit करते हैं यहां पर two furniture लिखते हैं अब हमार को furniture account त्य बनाना है furniture account बनाना में हम तो ben Angle rkt cash क्यों क्यों हमारा cash in crease शो रहा है और furniture बाहर जा रहा है तो हम क्या बोलते हैं भाइट कैश करेंगे तो यहां पर 3000 होगा फाइन अब एक और चीज़ समझे अभी यहां पर क्या रिखाया है कि फॉल्ड फ़नीचर फॉर्ट हाउजन अब सर्ण फ़नीचर को बेचा 4000 में फ़नीचर को सरी मंशीनरी को बेचा 4000 में अभी यह यहां पर हमारी तो अगर हमेखरेंप ही बनाना है तो हम मशीनरी के इंट्रि करेंगे फ़नीचर करेंगे ंब यहां पर rynंट उता है जिसे हम आगे लेकर जाना चाते हैं तो हम बोते हम लिता हैं Aegisla सालами बाइन करेंगे डाइब히 걸नुअ तब 9 10,000 यहां पर होगे विटा चीक है और उसके बाद 10,000 माइनस 3,000 डाट is 7,000 तो 7,000 बैलन्स हमार को ले कर जाना आगे और यहां पर हमने क्या करा 10,000 इस भी अमांट चीक है अब चलिए एक और चीज़ कर लेते हैं अब आपको बुक एंट को मैं आपको यहां पर दूं कि फ्वेशिन यह एक्जैंपल सतहीं ठीकिनन हतना चलिए वक्वेशन करते हैं अभी बूक कर करांगी में आपको क्या करना MIKE यू अब तो प्रिपेर प्रिपेर क्रेडिटर सकाऊँ अब इस बर ही हमें क्या बनाना है प्रिपेर ख्रेडिटर सकाऊँ है अब यहांपर लिख रखा है कि अगर आपने पढ़ गर अब ये question में को कराना है तो मैं थोड़ा सा उपर लिख देती हुए ताकि T format वाला मैं यहीं बना पूँ ठीक है प्रिपेर बोल दिया ओके पर्चेस गुड्स ठीक है फ्रॉम एक्स पर्चेस गुड्स फ्रॉम एक्स एक्से अपने पर्चेस करें फर एक्सेंपल 10,000 रुपीज ठीक है और उसके बाद रिटर्न कर दिये गुड्स 3,000 के तो मैंने क्या बोला रिटर्न गुड्स टु एक्स 3,000 के गुड्स को हमने रिटर्न कर दिया फिर अगें पर्चेस किया एक्से 50,000 का ठीक है अगें पर्चेस गुड्स फ्रॉम एक्स 50,000 ठीक है और उसके बाद पेइमेंट मेट टु एक्स कितनी 6,000 के ठीक है 6,000 के हमने पेइमेंट कर दिया यह एक एक्सेंपल है अब इसको आपको क्या करना है क्रेडिटर्स अकाون्ट बनाना है। क्रेडिटर्स कौन होते हैं सबसे पहले आप भूल गए हो तो मैं आपको बता दू कि क्रेडिटर्स वह लोग होते हैं जिनी हमेंगी पैसा देना होता है अधर हमने उधार पर किसी से और है और जिसे हमने पैसे देने हैं तो that person is called as creditor अब creditor क्या है creditor क्या है ध्यान से देखेगा creditor क्या है यहां अपारी liability है मतलब creditor को हमें pay करना है तो creditor हमारी liability है तो अगर liability decrease हो रही है तो debit side पर और liability increase हो रही है है तो credit side पर ठीक है ओके तो यहां पर क्या है creditor क्या है एक liability है liability है तो और यहां पर liability है तो यहां पर क्या होगा कि liability जब decrease हो रही है तो debit side पर और जो liability है वह increase हो रही है तो credit side पर तो यहां पर हम क्या लिखेंगे सबसे पहले हम लिखेंगे creditors account चिके creditors account and you will write debit और यहां लिखोगे credit तो यह क्या है यह हमारा उल्टा है तिक है यह हमारा क्या है यह हमारा furniture account नहीं है यह हमारा real account नहीं है तो यह person को refer कर रहा है तो यहां पर क्या करेंगे purchase goods from x 10,000 अब creditor क्या है creditor हमारी एक liability है बिटा liability तो liability जब increase होती है तो credit side हमारा बढ़ जाता है तो यहां पर हम क्या करेंगे जब हमकरे goods करें तो हम लिखेंगे by क्या लिखोगे by purchases ठेक है तो by purchases purchases क्यों क्योंकि हमने goods को purchase करें तो हम लिखते हैं तो हम लिखते हैं पर purchases account debit तो purchases हमारे increase हो गया लेकिन creditor भी हमारे यहां पर increase हो गए तो यहां पर हमारी दोनों चीज़े हो गए तो by purchases हमारे 10,000 ठीक है इसके बाद return goods to x 3,000 return करें मतलब और जो creditor है वो decrease हो गया तो return to purchase return क्या लिखते हैं जो हमने purchase किया उसको हमने return कर दिया to purchase return होता है चीक है that is 3,000 चीक है that is 3,000 में यहां पर ऐसे लिख देते हूं format आप अपने बना लेना चीक है ना okay उसके बद अगें purchase goods from x तो हमने क्या लिखा by purchases फिर आपने purchases करें that is 50,000 that is 50,000 a payment made to x मतलब कि credit decrease हुए तो cash हमारा हुआ to cash that is 6,000 ठीक है that is 6,000 तो total कितना हुआ हमारा यहां पर 60,000 ठीक है तो अब हम यहां पर क्या बोलेंगे to balance carried down balance carried down ठीक है और यहां पर क्या आया 60 में से अगर 9 गए तो that will be क्या हो जाएगा बोलो 60 अब for example 10,000 है 50,000 है that is 60,000 ठीक है that will be 60,000 ठीक है तो यहां पर आपको clear हो गया everyone फटा फट से जिनको लिखना है वो लिख लीजे चलिए तो यह सारी चीजे हमने देखी कि क्रेडिटर क्या है क्रेडिटर हमारी liability है क्रेडिटर हमारी liability है तो क्रेडिटर एक्स है राम हो सकता है शाम हो सकता है तो debit what comes in credit what goes out तो यहां पर हमारा क्या है कि यहां पर क्या है यहां पर debit what comes in credit what goes out वाला रोल नहीं लेखे गा क्यों क्योंकि यह रीक है क्यों लिखना लेखिये और एक मिनटब ताइम दे रही हूं जिसका अभी भी रह गया है जिसका अभी भी रह गया है प्लीस लिख लीजे लिखो लिखो लिखे लिख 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 लिखिया हो गया चलिया तो यहां पर जब हमने बोला कि अगर क्रेडिटर है तो यहां पर हमने लिख लिया तो क्रेडिटर कोई परसना है मतलब कि एक्स हो गया वाई हो गया तो यह हमारा परसनल परसन है तो यहां से हमारे यह कहते हैं यह परसनल अकाउंट है क्या है परसनल क्रेडिट दागिवर जिसको मिला है उसे debit कर दो और जो जिसे दिया है उसे से प्रेडिट करो टो क्रेडिट दी गिवर क्रेडिट दी कि रिवर क्या करोंगे आप ऍसके दिया है क्रेडिटर टीक है TO यह पर हम इसको यह ओम में लगा ला जौत अभी यहां पर हमारा ड enquा गोईल का ही BOOK भुक में से qwerichtet है that आप इस लाइक तो यहां पर लिखो, question number, question number 6.30, okay, question number 6.3, sorry, page number 6.30, okay, question number 20, question number 20, and they are saying, sold goods for cash 60,000, sold goods to Hari on credit 20,000, अभी हां पर आपको बोल रखा है, that you have to make the cash account, आपको यहां पर cash account भी बनाना है, टेटर अकाउंट भी बनाना है, और creditor's account भी बनाना है, बिटा, एक चीज़ याद रखेगा, एक चीज़ याद रखेगा, यहां पर, क्या, कि आपको न अभी के लिए, अभी के लिए बस इसी format पर चलना है, टेकर अगर liability हमारी increase हो रही है, तो credit side पर liability हमारी decrease हो रही है, तो debit side पर, golden rule यह मत मानिएगा, कि यह सारे के सारे इसी पर ही apply होते है, मतलब कि कोई भी apply हो जाता है, कभी भी, चीज़ तो उसके लिए double entry system करना जरूरी है, बट I am just saying कि creditor क्या होता है, यह हमारे personal account होता है, उसका rule होता है, debit the receiver, credit the giver, credit the giver, मतलब जिसको giver और receiver जो है, मतलब पाने वाला उसको debit कर दो, और giver देने वाले को credit कर दो, ठीक है, तो यहाँ पर हमारा यह rule होता है, confuse मत हो येगा, क्योंकि आप अगर इसको ले कर चलेंगे, तो थोड़ा बहुत confusion starting में हो सकती है, but it's okay, चाले, अब goods sold for cash 60,000, ठीक है, तो यहाँ पर question क्या रख रखा है, यहाँ पर लिख रखा है, कि sold goods for cash 60,000, fine, तो चाले, अब हम पहले क्या बनाएंगे, cash account बनाते हैं, ठीक है, तो पहले हम क्या बनाएंगे, cash account, cash account क्या है, cash क्या है, हमारा asset है, यहाँ से सोचो, cash क्या है, यहाँ पर क्या है, cash क्या है, यह तो हमारे asset है, यह revenue है, बताओ, नहीं, नहीं, बताओ, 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 चलो, हाँ भी हम बताते हैं, लेकिन पहले हम बना लेते हैं, ठीक है, ओके, पहले हम बना लेते हैं, फिर हमारा क्या बताएंग अभी मैंने बताया नहीं है, just हम अभी entry करते है, sold goods for cash 60,000, अब जब हमने sold goods करें, तो goods मतलब की increase हो गए, goods sold increase होए, decrease होए, मैं decrease होगए, जब हमने sold करें goods को, तो goods हमारे decrease होगए, लेकिन cash हमारा increase होगया, तो cash हमारा increase होगया, क्या होगया, increase होगया, तो यहाँ पर हम क्या बोलते है, cash account में हम क्या बोलेंगे, cash account में बोलेंगे to goods, to sales, sales क्यों बोला हमने, sales हमने यहाँ पर इसलिए बोला, क्योंकि हमने goods को sale किया है, तो goods हमारे decrease होगए, तो जब भी इसके entry होती है, हम बोलते है, cash account debit ठीक है, 2 sales, ठीक है, 2 sales, ठीक है, तो यह हमारा cash increase हो गया, that is 60,000, तो increase अगर हम लिख रहे हैं, तो यह हमारा क्या हो गया, एक तरह का हमार को, अगर asset increase हो रहा है, debit side पर asset decrease हो रहा है, तो credit side पर तो यह A की form में आ जाएगा, ठीक है, ओक है, तो sold goods to hurry on credit, अभी यहां पर sold goods to hurry on credit, यहां पर cash की कोई चीज करी गई है, नहीं, तो इसको हम बाद में करते हैं, goods from Christian on credit, इसमें कुछ कर रखा है, नहीं, purchase goods from Christian for cash, हाँ, यहां पर cash है, तो यह वाली entry को पकड़ो पहले, ठीक है, cash account बनाया हमने, अब purchase goods from Christian for cash, तो हमने क्या बोला, cash account debit, ठीक है, अगर, एक मिन्ट, क्या किया है, ठीक है, हमने यहां पर क्या बोला, हमने बोला, purchase goods from Christian for cash, अभी यहां पर हम क्या लिखेंगे, मैंने तो sale के entry लिख दी, purchase is account debit to cash, to cash, क्या करा था, Christian से हमने खरीदा था, ठीक है, तो हमने क्या बोला, Krishna से हमने खरीदा था, ठीक ह cash को decrease किया, तो हम लिखेंगे, buy यहां पर, purchases, ठीक है, तो purchase किया, तो cash decrease हुआ ना, तो अगर, decrease in the asset, it will be recorded in the credit side, है ना, तो यहां पर हमने क्या लिखा, 10,000, समझ में आ गया, अभी यहां पर क्याश का है, इसमें भी cash है, cash received from Harry, Rs. 15,000, cash increase हुआ, तो अगर cash increase हुआ, तो debit side पे, तो to Harry, cash account debit to Harry, Harry का है, ठीक है, हरी का decrease हुआ, और कितना, 15,000, रुपे, ठीक है, उसके बाद cash paid to Krishna, 28,000, अभी हां पर हमारा cash decrease हो रहा है, cash अगर decrease हो रहा है, तो हमारा asset decrease होगा, तो हम क्या करेंगे, credit side में लिखेंगे, तो यहां पर लिखेंगे, by, ठीक है, by Krishna, ठीक है, और क कितना किया हमने, 28,000 का, 28,000 का, तो अगर आप यहां पर total करोगे, तो यहां पर आएगा 75,000, ठीक है, और यहां पर अगर total करोगे, that will be 75,000 minus 38,000, और 15 में से 6,78 गए, 6,7 हो गए, और यहां पर 6 बचा, 6 में से 3 गए, 3, तो यहां पर 37,000, you have to say like, by balance, ठीक है, ठीक है, that will be 70, ठीक है, तो यहां पर क्या हो गया हमारा, ऐसे अमाउंट बन गया, बच्चा, यह क्रेश हमारा क्या है, हमारा असेट है न, क्या है, जब पैसे होते हैं, हमारे क्या होते हैं, असेट होते हैं, तो असेट होते हैं, तो यहां पर क्या होता है, जब अस इंक्रीज होते हैं तो हम यहां लिखते हैं और अगर हमारा डिक्रीज होता है तो हम यहां लिखते हैं तो चलिए अब हमारा क्या होगा अब हमार को क्या करना सोल्ड गुड्स चू फोर टू हरी जब हमने सोल्ड करा गुड्स को हरी से तो हरी से हमें क्या करना है पैसे लेने ह तो हरी क्या है हमारा डेटर है हरी क्या है हमारा डेटर है क्यों हरी से हमने पैसे लेने तो डेटर क्या होता है डेटर हमारा असेट होता है तो असेट होता है तो मतलब हमार को सेम असेट साइड जैसा बनाना है ना तो यहां पर हम क्या बोलेंगे यहां पर हम बोलेंगे डेट ठीक है यहां पर हम बोलेंगे रुपीस और हम बोलेंगे रुपीन तो ये हमारा particular आगया यह हमारा particular हो गया यहां तक हो गया आपको आप चलिया गोड वहरी ऑन क्रेड़न तुद गुट — वहरी on credit. अब हरी क्या है? हमारा क्या हो गया? यहाँ पर मैं bracket में लिग देती हूँ. यह उपर लिग देती है, हरी अकॉछँपों है. चारी को हमने goods बीचे तो हरी से दीपाइसे लेने हैं. चारी का बूलते हैं? अगर हरी को goods बीचे तो हुर का amount increase हो गया और हमारे जो गुड्स हैं वो हमारे डिक्रीज हो गए ना हरी को हमने बेच आ तो गुड्स हमारे डिक्रीज हो गए तो जब गुड्स हमारे को सेल कर रहे हैं कैसे डिक्रीज होए क्योंकि हमने सेल्स कर रहा है तो हमारा सेल्स यहां पर आ गया तो हरी अकाउंट डेबिट करिए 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 लिख लिया लिख लिया आपने चलि तो जब हमने गुट सोल सेल करे हरी को तो क्या हुआ बिटा बताई गुट सोल टू हरी तो हमने क्या करा करकी देटर को हमने कर दिया इंड़ हमने जब हमने आप आ सेल कर दिया तो यहां पर क्या हो गया है थो क्या अभी के लिए हम क्या बोलेगे तो गोट तो कितना हो गया यहां पर बोलो 20,000 क्या हो गया 20,000 तो यहां पर हमारा 20,000 हो गया अभी आगर आपको नहीं लिखना आए यह सारी चीजें तो आप यहां पर लिख सकते 20,000 तो हम यहां पर बोलेंगे goods sold on credit बस आपको अभी बताया गया है इसमें कि T format बनाते कैसे हैं लेकिन अगर आप टोटल पूरा T format बना गए debtors account टीके तब भी कोई problem नहीं है ना number कटते हैं अब यहां पर क्या है अब हमने sold और किसे hari को कुछ किया है hari को हमने sale किया है कुछ hari received cash received from hari 15,000 का cash हमें receive हुआ थे तो जो debtor है वह decrease हुआ यह नहीं हुआ तो debtor अगर decrease हो रहा है तो हम यहां लिखेंगे तो हम यहां पर बोलेंगे decrease in debtor ठीक है, और कैसे हुआ, cash received, ठीक है, cash received, that is 15,000, decrease हो गया, लेकिन बेटा, अगर आप यहां पर यह लिख सकते हो, तो आप यहां पर क्या बना सकते हो, हरी का account बना सकते हो, to sales, ठीक है, 20,000, और buy cash, ठीक है, 15,000, अगर ऐसे भी लिख रहे हो, तब भी there is no issue in that case, ठीक है, कोई problem नहीं है, अगर आप ऐसे लिख रहे हो, यह शुरुवात में इसलिए आपकी books में ऐसे दे रखा है, आगे जाके आपको वैसे ही account बनाना है, ठीक है, तो यहां पर क्या है, sold goods, cash received from debtor, that will be the 20,000 here, 20,000 यहां पर है, buy balance carried down, ठीक है, buy balance carried down, that is 5,000, ठीक है, लुख के number 25, यह आपको बस बता रखे कि T format में आपको लिखना कैसे है, बट अगर आप ऐसे normally बना देते हो account, जिसे मैं बना रहे हूं, तो इसमें कोई problem नहीं है, आगे जाके आपको सब कुछ यही बनाना है, ऐसी entries करना है, ठीक है, तो चलिए debtor के बाद अब हम creditor कर लेते हैं, ठीक है, हम क्या कर लेते हैं, creditors account कर लेते हैं, amount, amount, ठीक है, चलिए, creditor मतलब कौन होता है, जिसे हमने पैसे देने हैं, मतलब जिससे हमने कोई चीज खरीदी है, लेकिन credit पर खरीदी है, ठीक है, तो यहाँ पर हमने क्या बोला, purchase goods from Christian on credit, 36,000, तो creditor हमारा increase हुआ, creditor क्या है, हमारी liability है, liability increase होगी, तो यहाँ पर लिखेंगे, decrease होगी liability, तो यहाँ लिखेंगे, personal account है, debit the receiver, credit the giver, अब हमने जब purchase किया है, यहाँ फरएग्जांपल, हमने क्या करा, purchase करेंगे, पर चेस करेंगे, और क्रिशन कौन है, गिवर है, तो k 아니에요 क्रेडिट करेंगे, तो यहाँ पर यहाँ पर हमारा personal account का फॉर्म लग गया, चिक है, बट उसे अभि साईड में, रखे कही कि क्रिशन क्या है हमारी लायबिल्टी है लायबिल्टे इंक्रीज हो रही है तो क्रेडिट साइट पर करेंगे तो हम कहेंगे यह पढ़ाइफ्प फॉह थिख्फ 36,000 36,000 टिक है उसके बाद हमने क्या बोला cash paid to Christian cash paid to Christian अब receiver कौन है Christian है debit the receiver credit the giver अब Christian receiver है Christian का account क्या होगा debit होगा लेकिन जब हम Christian को cash pay कर रहे हैं तो हमारी liability decrease हो रही है तो हमने यहाँ पर क्या लिग दिया to cash to cash और कितना हमने pay करा that is 28,000 टिक है तो 2 balance carried down 36 minus 26 minus 28 अगर आप करते हो तो आप क्या बोलोगे 6, 7, 8, 8, 8, 16 होता है राइट तो यहाँ पर 8,000 बज गया that is 8,000 तो यहाँ 36,000 तो यहाँ पर 36,000 तो यहाँ पर 36,000 तो इस वास्थ बेसी क्राइटीरिया लेकिन हां अगर आपकी बुक में दे रखा है कि increase और decrease तो आप यहाँ पर यह भी यह चीज लिख सकते decrease in creditor ठीक है अब आपकी book में for example अगर इसे ऐसे दे रख़ा है कि अगर creditor account उन्ने बनाया और उन्नों ने आपको ऐसे बोल दिया for example मैं यहीं लिखके दे रही हूं क्योंकि starting है भी आपकी ठीक है उन्नोंने बोला decrease in creditor ठीक है ऐसे बोल दिया होगा decrease हो गया क्रेडिटर में क्योंकि हमने cash paid cash pay कर दिये 28,000 का चीक है increase in creditor और उन्होंने बोला होगा कि जैसे कि हमने क्या करा purchase करा चीक है तो उन्होंने का 36,000 तो यहां पर हमारा to balance carried down हो गया that will be 8,000 अगर book में ऐसे दे रखें no problem in that case आप ऐसा भी बना कर चलिए क्योंकि उन्होंने अभी starting कर आई है आगे अगर भविश्य में अगर आप accounts में ही आगे जाते हो तो यहां पर आप देखोगी कि 11th के बाद 12th में भी आपको सीधा account बनाना होता है जैसे मैं बता रही हूं बट उन्होंने थोड़ा सा आपको ऐसे बता रहे है starting के लिए ठीक है तो आपको यह लेक्चर अच्छा लगा है यह आपका homework question हो गया and this homework question is also belongs to the page number मैं बता देती हों आपको ठीक है यह comment business with cash 5 lakh rupees तो अगर यहां पर book question आपको नहीं देखता है तो आप ऐसे करिए कि screenshot ले लो ठीक है अब में को book question book number नहीं देख रहा पता नहीं क्यों राइट तो पेज नमबर नहीं देख रहा है मुझे तो आप ऐसे करिए screenshot ले लीजे और इसको कर लिजेगा ठीक है ले लो screenshot तो चलिए तो होब आपको यहां पर accounting equation का T form कैसे करते हैं वो समझ में आ गया नहीं आया है तो बता दीजे एक लेक्चर में और ले लूँगी बट क्रेडिटर क्या है बिटा क्रेडिटर हमारा क्या है क्रेडिटर हमारी liability है तो क्रेडिटर हमारा क्या होता ह गोल्डन डूल में मैं कहूंगी यह पर्सनल अकाउंट है लेकिन वैसे क्रेडिटर क्या है क्रेडिटर हमारा एक लाइबिलिटी है और लाइबिलिटी और असेट्स जब भी इंक्रीज हो रहे हो तो हम क्या करते हैं बताए लाइबिलिटी और असेट्स इंक्रीज हो रहे ह है तो प्लीस मुझे बता दीजेगा मैं करा दूंगी तो खोब आपको ये लेक्च्चर अच्छा लगा हो आज के लिए बस इतना ही तो अब मैं जाती हूं चलिए बाबाई ठीक्या